बच्चों हम लोग लाइव आ चुके हैं आज के इस क्लास में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज हम यहाँ पे बात करेंगे किसी इसको उपर आज हम लोग यहाँ पे हिंदी सौमाख्स का तीसरा चप्टर देख रहे हैं चप्टर का नाम है संपुर्ण करांती और इस पार्ट को हम लोग काफी अच्छे से आज हम लोग जानने वाले हैं आपके पास एक बुक होगा उख दिगंत भाग दो करके एक बुक होगा और ये तो से आज हम पढ़ा रहें और इसका थीसरा चाप्टर में आप जाएंगे ना थीसरा चाप्टर है आपको मेलेगा जै प्रकास नाराइन का यह संपुर्ण करांति ऑपको देखेगा यह इतना चोटा है कि आपको दिखेगा नहीं इसलिए हम क्या किये हैं कि वही चीज को जो समझ में आयेगा, इसलिए यहाँ पर ऐसे कर दिये हैं, ठीक है, तो अभी हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, यह पूरा का पूरा तीसरा चैप्टर जो है, आज की स्लाइब क्लास में, हम पूरे अच्छे से खतम कर देंगे, पूरे अच्छे से कम्प्रीट कर देंगे, सबसे साथ पूरे चैप्टर का संपुर्ण हिंदी अर्थ जो होता है, वो भी अभी हम आपको बताएंगे, तो बहुत ही मज़ितार क्लास है, आज के इस क्लास को आप देख लेंगे, यह चैप्टर से कोई भी एक अबजेक्टिव सब्जेक्टिव कोशन आप से नहीं बज़ पा कर लीजे, ज़्यादा ज़्यादा लोग रहेंगे, और एक्दम पूरा उस्सा उमंग के साथ हम लोग को अच्छे से पढ़ना है और इसको कम्प्लीट करना है, ठीक है, मतलब यह थोरी से लंबी क्लास होगी, ओबिसली यह थोरी से लंबी क्लास होगी, है न, लेकिन यह कि इक बर बताइए और फिर हम लोगे स्टार्ट कर लेंगे सिरुक किया जाए बोलिए चलो स्टार्ट करते हैं I think हम लोग को स्टार्ट कर देना चाहिए आप लोग इमांदारी से सेर बगरा कर लिये होंगे अब हम लोग को यहां पर देखना है क्या चीज हम लोग को अप देखना है ये संपून करांति पूरा-पार्ठत्र को ओक्य चलो वैड जस्ट शकेंड कि ठीक है कि ऐजो संपून करांति का ये जो सबसे पहली संपून करांति है ठीक है ये जो अपने पास नगी इसके लिखवा कौन हो जाएंगAY ये आप ऊपसे पूछा जा रहा है ठीक है यह आप से यहां पे पूछा जा रहा रहा है इसे आपके एक्जाम में अक्सर पूछा जाता है यहां जरूरी है तो आए सबसे पहले लेखक जी के बारे हम जानते हैं, चैप्टर का नाम क्या है, चैप्टर का नाम है, संपूर्न क्रांती, ठीक है, संपूर्न क्रांती, जस्ट ए सकेंड बावलो, एक सकेंड हम दुवारा से इसको स्टार्ट कर देते हैं, ताकि कोई दिक्कत नहीं हो, ठीक है, चलो क्रांती के लेखक कौन हो जाएंगे इसके लेखक हो जाएंगे कौन जैप प्रकास नारायन ठीक है याद रखोगे संपून क्रांती के लेखक कौन हो जाएंगे तो संपून करांती के लेखक हो जाएंगे जैप्रकास नराइन यहां पे इनकी तस्बीर लगी हुई है यही है जैप्रकास नराइन जी जिन्होंने संपून करांती को लिखें एक तरीके से संपूर्ण करांती एक छोली में है क्या तो संपूर्ण करांती एक भासन है ठीक है एक भासन है संपूर्ण करांती क्या है यह जो है एक क्या है यह क्या है एक भासन है ठीक है यह एक भासन है जो उन्होंने कब दिया था जो उन्होंने पठना के गांधी मैदान में ठीक है तो ये आपको ध्यान रखना है, कब दिये थे भासन, ये भी सवाल आपके एक्जाम में अक्सर पूछा जाता है, तो देखो, कब दिये थे भासन, 5.095.1994 को ये भासन दिये थे, संपुन करांथी भासन, ये पठना के गांधी मैदान में भासन दिये थे, याद रहेगा, ठी निधन जो होता है 8 October 1989 को ठीक है तो इनका ये जन्म और निधन इनका भासन ये कब भासन दिये थे लेखक कौन है जैप्रकास नाराएंजी संपोन करांती के तो ये आपको ध्यान में रखनी है अब कुछ-कुछ और जानकारी है इनके बारे में लेखक परचे हम देख रहे हैं कि आपके एक्जाम में अगर कहीं से कुछ भी कोषन इनसे संबंदित आये तो आप एक एक कोषन अच्छे से बना सको ठीक है इनका जन्म होता है कहाँ पे जैप्रकास नाराएंजी का सिताब दियारा घाउंमे माता इनका है फूल रानी तेवी है ठीक है पिता का नाम है हरस पुत्री थी ठीक है इनकी जो पत्नी थे वो जो परसिद गांधिवादी हैं ब्रज किसोर परसाद जी की पुत्री थी वो ठीक है प्रभावती देवी जी ठीक अब ये सिक्षा कहां से प्राप्त किये ये वी सवाल बनती है कि भाई ये सिक्षा कहां से प्राप्त किये तो दे 1922 में शिक्षा प्राप्त के लिए अमेरिका गये थे अमेरिका ये कब गये थे 1922 में याद रखना है मां के और स्वस्ताता के कारण पीएशडी नहीं कर पाए मतलब मां बहुत ज्यादा बेमार रहती थी इसके कारण ये पीएशडी नहीं कर पाए इनके पढ़ाई में इसका प्रहापरा ठीक है अब देखो इनके सिक्षा के बारे में तो जानके अब कुछ इनकी राजनीतिक जीवन के बारे में जानते हैं ठीक है लेखक परचे से यह है आपके पास अगर कॉपी है अब्यसली होगा ही है ना इसके लिए आपके पास कॉपी तो होगा ही तो आप इन सारे चीजों को चाहोगे तो अपने कॉपी में नोट कर सकते हैं लेखक परचे को ताकि इसको बारबार क्योंकि इसमें बहुत सारा डेट वगरा है और यह इतिहास के धर आपको याद करना प भलता होता है वो भी को लीजिए हम जो आपका दिखकत जो आपका डाऊट जो भी आप चाहते है जो आपको एक्षा करते हैं वह चीश हम आपको अच्छे से पूरा कर देते हैं तो आज अंजी इनको लोक नायक के नाम से भी जानते हैं लोक नायक जैप्रकास नराइन है ना लोक नायक के नाम से अब देखो 1929 में सबसे पहले ये कॉंग्रेस में सामिल हुए 22 में 22 में ये गए थे कहाँ पर अमेरिका में 1929 में ये गाय काई दोरान जेल गए थे जेल से निकलकर कॉंग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का अखभशन ना आधान है उसके बाद को इनकी राजनेतिक जीवन में और क्या-क्या होती है तो वो कुछ-कुछ और यहाँ पे डीटेल्स दिया गया है जो की देखना है और वो क्या है? वो है अपने पास 1949 और 1943 में वो पुनह जेल गए देख रहे हैं, मतलब करांती काडी जो लोग होते हैं, जो की मतलब सरकार के खिलाफ आबाज उठाते ते हैं वो अख्सर जेल जाते हैं और यहाँ पे वही हुवा है 15 inf-52 में परजा सोशलिस्स पार्टी का फिर से यह गठन किये कौनसा पार्टी का? परजा सोशलिस्स पार्टी का गठन 1954 में ये बीनोभा भावे के सर्वोदे आंदोलन से जूरे 1974 में छात्र आंदोलन का नेतरित किया आपातकाल के दोरान जेल गए फिर से एक बार जेल गए देखो यहाँ पे 1949-1943 में जेल गए फिर से उसके बाद आपातकाल के दोरान जेल गए इनके माघदर्शन से जनता पाटी का गठन हुआ नहीं के माघदर्शन से ठीक है? तो राजनितिक जीवन इनका कुछ यू रहा था तो ये सारा चीज ऐसा चीज है जिसको आप EK करके वीडियो को रोक रोक के आप आराम से note down करोगे तब ही आप यह चीज याद रख सकते हो ठीक है? बाकि समझने वाला चीज तो आज हम लोग समझेंगे ही ना समपूर पूरा हिंदी अर्थ तो हम लोग समझेंगे अच्छे से अब इनका कुछ और डीटेल है जो की मात्र दो डीटेल और है लेखक परचे में वो है कृती और सम्मान ठीक है? इनकी कौन-कौन से कृतियां है और कौन-कौन से सम्मान इनको मिला है तो यह चीज हम लोग जानते हैं तो देखो, Reconstruction of Indian Polity यह जो है इनकी कृती है जो की बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है Reconstruction of Indian Polity के लेखक कौन है तो जैपरकास नराइन जी और साथी साथ कुछ कविताएं भी लिखी है डाइरी और निवन्द भी इन्होंने परकासित किये हैं जैपरकास नराइन जी खुद ठीक है इनको सम्मान कौन सा मिला था 1965 में समास सिवा के लिए इनको मैगसे से सम्मान मिला था मैगसे से सम्मान जैपरकास नराइन जी को कब मिला था 1965 में याद रखना 1965 में इनको मैगसे से सम्मान मिला था भारत रत्म सम्मान इनको कब मिला था 1998 में मिला था 1998 में मिला था एक सवाल आपके मन में आ सकता है कि जब इनका निधन हुआ है 1989 को ठीक है इनका निधन तो हो गया था 1989 को ही इनका निधन हो गया तो भिया इनको 1990 में भारत रत्म कैसे मिला था तो भारत रत्म जो था अक्सर वो जो है मरनो उपरांत मिला करता था से झालाएं कि अब तो कुछ लोग को ऐसे भी मिल गया है लेकिन पहले क्या होता था ये तो अब तो Canadian मिलता था तो यहाँ पर29 में इनको भारत रत्न मिलाता ठीक है प्रुषकार इनको मिला था तो यह कुल्मिला के जैप्रकास नराएजी के बारे में हुआ अब जा के हम जैप्रकास नराएजी का जो चैप्टर है संपुन क्रांती जो उनका भासन है उस भासन की सुरुवात करेंगे और बहुत अच्छे से पूरा जोस उमंग के साथ इसको पढ़ेंगे और ये असल में एक भासन है और ये भासन को ही अच्छे से लिखा हुआ जो जैसे वो भासन में बोले न वही यहां पर पूरा का पूरा लिख दिया गया है ठीक है तो वही समझोगे कि आज वही भासन आप सुने गए आप लोग तो उस जमाने में नहीं थे आपके बावा वगरा ओल्मोस साइट से गए होंगे ऐसा कुछ तो साइट से ठीक है जैप्रकास 9 जी को सामने से देखने का और उनका वह भासन ये हुंकार भरी जो भासन होगी न वह सुनने को आपको मौका नहीं मिला होगा तो आज वही मौका मिलेगा और आज वही सारे सब्द आपको बहुत अच्छे हम आपको बताएंगे ये समझना कि यहाँ पे हम सारा वही भासन दे रहे हैं जैप्रकास्ट नाना इन वन के और आप इदम जनता वन के सुन रहे हो ठीक है वैसे ही कुछ अंदाज में आज हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे तयार हो सब सब तयार सब रेडी ओल रेडी सर यह क्लास डेली होता है ओब्यसली डेली होता है ठीक है सब तयार सब रेडी हो स्टार्ट किया जाए एक वर जल्दी से जल्दी से सब लोग चैट सेक्शन में लिए दो यह सर ओके जल्दी से लिए को सब लोग रेडी डाइनमलोग के स्टार्ट करेंगे जले जले फटाफट फटाफट ओके सर येस सर हां सर चलो तो लंबा क्लास है अभी से लगवग आप समझ लो एक गंटा प्रॉपरली हमें दो दो एक गंटा क्यों अल्मूस्ट में हम पूरा अभी चैप्टर खतम कर देंगे ठीक है बस एक गंटा हमें आपका चाहिए और एक गंटा में आप देखो कितना अच्छे आप इस चैप्टर को समझ जाओगे ठीक तो बस एक गंटा आपके दिमाग में कोई इफ और कोई फोन का नोटिफिकेशन किसी का कॉल ये सारा चीज नहीं आना चाहिए एकदम प्रॉपर पढ़ाई पर फोकस कहीं उठके नहीं जान है कि आप हर चीज इस चैप्टर से लिख सकते हो अभी बस लुप्त उठाइए इसका मजा लीजिए है ना तो बस थोरा सा इंतजार का मजा लीजिए बस वैसा ही चीज है बस इस भासन को सुनिए ठीक देखो जैप्रकास नाराइन जी मंज पर आते हैं ठीक है जैप्रकास नाराइन जी मंज पर आते हैं और ऐसे बोलते हैं बिहार परदेश चातर संगर समिती के मेरे योबक साथियों बिहार परदेश के असंग नागरिक भाई और बहनों अभी अभी रेनु जी ने जो कविता पास्तब में उनका था, सुनाना तो वो चाहते थे, मुझसे पूछा गया कि वो कभीता सुना दे या नहीं, मैंने स्विकार किया, लेकिन उसने बहुत सारी असमेर्तियां और अभी हाल के बहुत दुखद असमेर्ति को जागरित कर दिया है, जैसे हिर्दय भर उठा है, ठीक मेरे योबक सातियों, बिहार प्रदेश के औसंग नागरिक भाईयों और बहनों, अभी अभी, रेनु जी ने जो भासन दिये, जो कभीताएं उन्होंने पढ़ी है, उन्होंने हम से पूछा, कि क्या वो कभीता सुना दे, तो हमने स्विकर्टी दे दी, लेकिन उसमें बहुत सारे दुखत घटना याद आ रही है, तो ऐसा यहां पर यह वताते हैं, और आपको सायद मालूम नहोगा, आपको पता नहीं होगा, कि जब मैं बेलोर अस्पताल के लिए रवाना हुआ था, तो जाते समय मदरास के दो दिन अपने मित्र स्री इस्वर अयर के साथ र इस्वर अयर के साथ इन्हों ने ये रुके थे, वह दिनकर जी गंगु बाबु मिलने आये थे, लेकिन गंगु बाबु तो साथ ही रहते थे और दिनकर जी बड़े परसन दिखे थे, अभी हाल में, उनोंने अभी हाल की कुछ अपनी कविताएं सुनाई, और मुझसे कहा, कि आपने जो अंदोलन शुरु किया है जितनी मेरी आसाइएं आप से लगी थी उन सब की पुर्ती आपके इस अंदोलन में इस नई आवाहन में देश के तरुनों का आपने जो किया है वह देखता हूं ठीके है? वह देखता हूं तालियां, तालियां हर्गेज न वजाएए, मेरी बात चुपचाप सुनिये, लोग अकसर, वहाँ पे क्या थे, लोग सारे लोग सुन रहे थे, पटना के गांधी मैदान में सब लोग भासन सुन रहे थे, और यहाँ पे ये भासन दे रहे थे, कि ये जो है, दिनकर जी बोलत हूँ, इतना ही पे सब तालियां वजाने लगे, और तब बोलते हैं, नहीं, तालियां नहीं वजाएए, मेरी बात सुनिये, मेरी बात आप लोग चुपचाप सुनिये, अब मेरे मुझ से आप हुंकार नहीं सुनेंगे, लेकिन जो बिचार मैं आप से कहूंगा, वे बिच हुंकारों से भरे होंगे, करांतिकारी वे बिचार होंगे, जिन पर आपको अमल करना आसान नहीं होगा, ठीक है, अमल करने के लिए बलिदान करना होगा, कस्ट हना होगा, गोली और लाठियों का सामना करना होगा, जेलों को भरना होगा, जमीनों की कुर्कियां होगी, यह सब होगा यह करांती है मित्रों यह करांती है और संपूर्ण करांती है यह कोई बिधान सभा के बिगटन का ही अंदोलन नहीं यह बिधान सभा का सिर्फ बिगटन का अंदोलन नहीं है यह वह तो एक मंजिल है जो रास्ते में है दूर जाना है दूर जाना है जवारला नहरू सिंग उनके साथी बंगाल के सारे करांतिकारी साथी महाराष्ट के साथी देश वर के करांतिकारी सभी गोलियां की निसाने बन गए या तो फांसी पर लटकाए गए जिस स्वराज के लिए लाखो लाख देश की जनता बार बार जेलों को भड़ती रही है लेकिन आज 27-28 वर सिंग के करांतिकारी उसके साथ माराष्ट के करांतिकारी यह देश भर के सब गोलियां खाई सीने पर गोलियां खाई सब लोग jury बढ़ते रहे गोलियां खाती रहे वहों सबकि कुर्वाणिया वह कुर्वानिया दे या ये स्वराज हाशिल किया है आज 27-28 वर्श महगाई है भूख है ब्रस्ट अचार है कोई काम नहीं जनता का निकलता बिना बेगर रिस्वत दिये सरकारी दफ्तरों में बैंक में हर जगा टिकट लेना उसमें जहां भी हो रिस्वत के बेगर काम नहीं जनता का होता हर परकार के अन्याई के नीचे जनता दव रही है, सिक्षा संस्थाइब रस्थ हो रही है, हजारों नौजवानों के भविस अंधेरे में परा हुआ है, जीवन उनका नस्थ हो रहा है, सिक्षा दी जाती है, गुलामी के सिक्षा, ऐसा यहाँ पर जैपरकास नाराइन जी बो में इस सथिते में तो मित्रों आज की स्थितीय जो कुछ हम अपने सब्द सुनाये बरे लगातान थेDini 19 q reflected जो भी कुछ हमें बताएं थे सोर एयर के यहां जो कुछ dinc robia ने हमें सुनाय था है न और उसी रात जब विदा हुए मतलब उसी रात जब दिनकर जी विदा हुए थे उसी रात को वो हमारे मित्र रामनाजी गोयन का यानि इंडियन एक्सप्रेस के जो मालिक थे के घर महमान थे मतलब हमारे एक मित्र थे कौन इंडियन एक्सप्रेस के एक मालिक थे जो नाम क्या था रामनाद जी गोईनका उनी के घर पे दिनकर जी राम धारी सिंग दिनकर जी यानि रास्ट कभी जो थे वो महमान थे उनी के घर पे और वो जो महमान थे रात को उनको दिल का दौरा पड़ता है दिनकर जी को उनी के घर पे रात को दिन का दौरा पड़ता है ती दिनकर जी को तीन मिनट में बिलिंग्टन नर्सिंग होम साइद उसे कहते हैं जहां पे उन्हें बढ़ती किया गया, सारा इंतजाम था वहाँ पर, पटना का स्पताल तो पता नहीं, तीन घंटे में भी तयार नहीं हो पाता, सभी डॉक्टर सब तरह के अजार लेकर तयार थ आज लगता है हमारे दो मित्र की कितनी कमी है, आज भाई बेनिपूरी जी होते, उनकी लेखनी में जो ताकत थी, उनकी लेखनी बेनिपूरी जी, राम ब्रिश बेनिपूरी जी अगर होते, आज लगता है कि वो दो मित्र की बहुत जादा कमी है, पहला दिनकर जी की, जिन का जो वर्नन हुआ देते एक-एक सब्द के लिए सब्द में अंगार होते आग होता एक-एक सब्द में आज दिनकर जी की जो कविताएं लिखते हैं दिनकर जी जो कविताएं लिखते हैं नई भारत के नवनिर्मान के लिए जो देश के दोनों नहीं है, ना दिनकर जी, ना बेनी पूरी जी, ठीक है, तो इस परकार से यहाँ पर यह कहते हैं, और आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, बस सुनते रहिए मित्रों, आगे देखें, तो मित्रों, यह समेटियां जगी है, यह समेटियां जगी है, और इस नहीं लिया हूँ तरुनों से छात्रों से बरावर कहता रहा हूँ कि जब पहला हमने आवाहन किया था यूथ फो डेमोक्रेसी का लोग तंदर में यूबकों का क्या रोल है यह हमने जो बताया था उसमें लिखा था और उसके बाद बरावर कहता रहा हूँ कि संचालन समीती में बहस करता रहा हूँ कि हम बूढे हो गए जैपरकास नाराइन जी कहते हैं कि अब हम बूढे हो गए हैं हमारी सलाह ले लीजिए हमारी हम दूसरे पीडी के हो गए और आप नई पीडी के यूबक हैं आप नई पीडी के लोग हैं देश के भविस हैं देश के भविस आपके हातों में है उस्सा है आपके अंदर सक्ती है आपके अंदर जबानी है आपके अंदर आप नेता बन यहाँ पर ये केते हैं कि आज हम बूड़े हो गए, लेकिन हमारी कंदों पर आज एक जिम्मयदारी है, और इस जिम्मयदारी को मैं मांग के नहीं लिया हूँ, बलकि यूवाओं ने, चात्रों ने, समीतियों ने हमें ये जिम्मयदारी सौपी है, मैंने हर हमेशा ये कहा है कि आप युवा ये जो डेमोक्रेसी होनी चाहिए युवा के हाथों में होनी चाहिए आप बनिए इसका नेतुरित करिए मैं सलाह दूँगा क्यूंकि आप युवा जो हैं आप इस देश के भविश हैं कल के नेता हैं आपके हाथ में ये देश का बा बाद टालता रहा नेतृत करने का बाद मैं खुद टालता रहा टालता रहा लेकिन बेलोड जाते समय अंत में मैं हार के ये बात स्विकार करी लिया कि ठीक है मैं ही नेतृत कर लूँगा है ना तो लास्ट में जाके मैं ये स्विकार किया तो ये जिम्मेदारी मैं मांग के न परन्तु छातर से आप सबसे भी या अनरोध है कि नाम के लिए मुझे नेता नहीं बनना, आप सबसे अनरोध है कि मैं सिर्फ नाम का नेता नहीं बनना है, मुझे सामने खरा करके, कोई और हमें डिक्टेट करें पीछे से कि क्या करना है जैपरकास नराइन तुमें, तो इस नेतुरुट को मैं कल छोड़ देना चाहूंगा अगर मैं सर्फ नाम कनेता नहीं बनूँगा अगर कोई मैं सामने खरा रहा हूं और पीछे से मुझे डिक्टेट करे को यह बताए कि मुझे क्या करना मतलब कोई और दूसरा मतलब दूसरे के बतुलत सरगार चले तो मैं उस उस पद को मैं उसी दिन अगले ही दिन कल ही मैं छोड़ना चाहूंगा नेतृत करना छोड़ देना चाहूंगा ठीक है मैं सब की सला लूँगा तालिया नहीं वज़ाएं तालिया नहीं वज़ाएं मित हैStrs अंगर समीति लोगों की छात्रों की हर समीति के बास सनूंगा लेकिन अंतिम फैसला मेरा होगा इस फैसले को इसको मानना होगा आप सब को मानना होगा तब तो इस द्रोत का कोई मतलब हो है और नहीं तो आपस बहुत बहसों में पता नहीं हम किदर खो जाएंगे और क्या नतीजा निकलेगा देखिए हम हर किसी का बात मानेंगे हर लोगों की बात समझेंगे आपके पास बैठ के छातरों के पास बैठ के समय बिताएंगे उनके अंदर जो भी दिक्कत है जो भी समस्या उनके पास है वो चीज़ को सुनेंगे समझेंगे और उसको लागू करने की कोशिस करेंगे लेकिन अंतिम फैसला मेरा होगा जिसको हर लोगों को मानना होगा तब ही जाके इस नेतृत का कोई फाइदा हो सकेगा मतलब निकल सकेगा नहीं तो आपसी जगरों मे हम लोग पता नहीं किधर विखेड जाएंगे और नतीजों का क्या हाल होगा तो यह यहाँ पर बताते हैं कौन जप्रकास नराइन जी ठीक है बस पढ़ते चलिए लगातार पढ़ते चलिए और इसी परकार से आगे हम लोग बढ़ेंगे देखो आज क्याज इस चाप्टर बस अभी भासन का लुफ्त उठाई है ठीक है आप लोग आ चुके हैं पटना के गांधी मैदान में और अभी घर बैठे आप पटना के गांधी मैदान में फील करो कि आप गांधी मैदान में और आप भासन सुन रहे हो ठीक है लगातार बहुत दिनों से साबजनिक जीवन वाले थे मुझे भी छात्रवर्ति मिलती थी सब अबल दर्जे के क्रीम थे ठीक है उस समय के विद्यारतियों में मतलब सब लोग बहुत अच्छे पढ़ने वाले लोग थे यानि 1921 के जनवरी के महिने में मैं इसी पठना कॉलेज के आयसी का विद्यारति था उभासन के दौ सब पढ़ने में एकदम फुल माहिड थे उस समय के विद्यारति में और हम सब ने एक साथ गांदी जी के आवहन पर और सहयोग किया और सहयोग करने के बाद करीब देर वर्स यह तो मेरा जीवन बीता चुकि मैं साइंस का विद्यारति था तो राजेंद्र बाबु के सची ऱ् ने और उनकी लबॉटरी में उनकी परियोक साला में कुछ परियोग करो अर उनसे कुसिको महामना मदन मोहन माल भीये जी के लिए मेरे हिर्दाय में बहुत पूजा का भाव है परन्तु हिंदू विस्विध द्याले में दाखिला होने के लिए मैं तयार नहीं था य का मतलब सरकार उस पे अपना रोब जमाती है, सरकार वो सतंतर नहीं था, वो पुर रोब से राश्टी है, बिद्याले नहीं था, मैं तो बिद्याले में नहीं गया, तो मैं किसी बिद्याले में नहीं गया, मैं बिहार बिद्या पीठ में मैंने परिक्षा दी ISE की पास तो कर पास कर गया उसके बाद बच्पन में जब हाई स्कूल में था मैंने स्वामी सत्देव के भासन सुने थे अमेरिका के बारे में कोई धनी घर से मैं था नहीं थोरी सी खेती और पिताजी नहर विवाग में जिलादार बार में रेवेन्यू असिस्टेंट हुए मेरे पिताजी एक खेती वारी करते थे और पिताजी नहर विवाग के जिलादार बाद में रेवेन्यू असिस्टेंट हुए नॉन गेजिट अफसर थे उनकी हैसियत नहीं थी कि वह मुझे अमेरिका भेजे मतलब मेरे पिताजी बहुत गरीब परिवार के थे और उनकी ये हैसियत नहीं थी कि वो मुझे अमेरिका पढ़ने के लिए भेजे तो मैंने सुना था कि अमेरिका में मजदूरी करके भी लड़के पढ़ सकते हैं मेरी इक्षा थी कि आगे पढ़ना है मुझे आंदोलन तो गिराब पर आ गया था चढ़ा पर था उतर चुका है ठीक है ये बोलते हैं इ अभी जो है यहाँ पर चुनाव वैसे भी सब्साइब चुका है, चरहा पड़ था, अब उतर चुका है, चुनाव का महाल सांथ हो गया, आप जाके आराम से पढ़ लेते हैं, इसी बीच अमेरिका की कुछ सिक्छा प्राप्त करके आ जाओं, इसलिए आमेरिका गया, कुछ ल रहते हैं मुझे हर हमेशा गालियां देते रहते हैं कितनी गालियां मुझे दी गई है चुकि मैं अमेरिका में पढ़ा इसलिए मैं अमेरिका का दलाल बन गया हूं ऐसा लोग कहते हैं कि मैं अमेरिका का दलाल हूं निक्सन के देद उतार जैपरकास की हो गई हार यह नारे ल ये अपनी बताते हैं ये किस परकार ये अमेरिका में पढ़े आज जो लोग भासन लगाते हैं लोग जनताओं से पैसा दे दे के भासन दिलवाते हैं कि निक्सन के दे दो तार जैपरकास की हो गई हार और अमेरिका का दलाल कहते हैं मित्रों आज सुनिए हमारी बात कि मैंने अमेरिका में किस परकार से पढ़ाई की आज सुनिए आप लोग मित्रों अमेरिका में बगानों में मैंने काम किया कारखानों में काम किया लोहे के कारखानों में जहां जानबर मारे जाते थे उस कारखानों में काम किया जब यूनिवर्सिटी में पढ़ता था छुटियों मे काम करके इतना कमा लेता था कि कुछ खाना हम 3-4 बिद्यारती मिलकर पकाते थे और सस्ते में हम लोग खा पी लेते थे मतलब ये ऐसे ऐसे जगा पे काम करकर के खाना खाते थे रुप्या वचा लेते थे कुछ कपरे खरिदने के लिए कुछ फीस के लिए थोरा बहुत काम करके कुछ पैसा वगरा बसता था तो ये क्या करते थे ये क्या करते थे पैसा बचा के कुछ खाना खाने के लिए कुछ कपरे खरिदने के लिए कुछ फीस बढ़ने के लिए पैसा बचाते थे और बाकी हर दिन रवीवार को भी छुटी नहीं मिलती थी, एक घंटा रेस्टरॉम में होटल में या तो बरतंद होया या बेटर का काम किया, तो साम को रात को खाना मिल गया, दिन का खाना मिल गया, बेटर का काम करते थे, होटलों में बरतंद होते थे, ऐसे करकर के जैपरक पाई पर मैं और कोई ना कोई अमेरिकन लगका रहता था एक कमरा में इतने तीन चार लोग मिलके रहते थे एक चार पाई मातर थी ठीक है वर्सों से दो चार पाई तक रूम में नहीं थी एक चार पाई पर मैं यह कोई ना कोई दूसरा फिर अमेरिकन लगका जरूर सोता था साथ में हम दोनों साथ सोते थे एक रजाई हमारी होती थी एक रजाई हमारी होती थी इस गरीबी में मैं पढ़ा हूँ इतवार के दिन या कुछ और टाइम में या जो होटल का काम है उसको छोर करके जूते साफ करने का काम सूसाइन पारलर में उससे लेकर कमोड साफ करने का काम होटलों में करता था मतलब जूता साफ करते थे कमोड वो जो बात्रों होता है वो सारा चीछ साफ करते थे और ऐसे करकर के मैं मित्रों पढ़ा हूँ ठीक है वहाँ जब बीए पास कर लिया स्कॉलर्शिप मिल गई तीन महिने के बाद असे स्टेंट हो गया जब यह क्या करिए बीए पास हो गए स्कॉलर्शिप मिल गई तीन महिने के बाद ऐसे स्टेंट हो गए डेपार्टमेंट का टुटोरियल क्लास लेने लगे यानि वीडियो लेक्चर लाइव क्लास टुटोरियल जो पढ़ाने वाला क्लास होता था जब वो लेने लगे तो कुछ आराम रहा इस बीच में इन लोग तक दो भूठ परकार से अ कि अपने सारी कहानियां अपनी हर आपने बताते हैं जाइप रहाएं जी और आगे चलिए आगे इसको बहुत अच्छे से देखते हैं ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं अमेरिका में विसकॉंसीन में मेडिसन में मैं घोर कमनिस था मतलब यह अमेरिका में घोर कमनिस थे वो लेलीन का जवाना था टोटरस्की का जवाना था 1924 में लेलीन मरे थे आप से एक्जाम है पूचा जाएगा लेलीन की मिर्टु कब हुई थी? 1924 में, 1924 में मैं माक्सवादी बना था और दाबे के साथ कह सकता हूँ उस समय तक जो मैंने माक्सवादी के जो भी गरंत शपे थे अंग्रे जी में हम लोगोंने पड़ डाले थे जितने भी दाबे के साथ कह सकता हूँ उस समय जितने भी मार्क्सवादी के गरंत शपयते हैं किताब वगरा शपयते हर किताब को हम लोग ने पढ़ डाला था रातो रात को रोज एक रसियन टेलर था दरजी था उसके हमारे उसके यहां हमारे क्लास लगते थे उसके आजाजा कि हम लोग डेली कुछ न कुछ ही लेते थे एकदम मार्क्सवादी के जो भी गरंत बगराते सब पढ़ लेते थे और वहां से जब भारत लोटे जब अमेरका से हम भारत लोटे ना तो घोर कमनिस्ट बनकर लोटा था लेकिन मैं कॉंग्रेस में दाखिला हुआ लेकिन फिर भी मैं जो है ना कमनिस्ट पार पार्टी में क्यों सांविविए इस पार्टीमें क्यों क्यों नहीं सामिल हुए जबकि एंगार प्रेकि जब बोलता है कि मैने लेलीन से सीका था यह सीखा था कि जो गुलाम देश है वहाँ की जो किने उनको हरदाधी से अपने को अलग नहीं रखना चाहिए यह दब ही ए प्राई का नेतुरुत किसी माक्सवादी भासा में बुजरुया क्लास कहते हैं। यहां के जो भी अपने पास क्या है? यह जो है ओपने पूर क्या करते हैं? अपने आपको औजादी से दूर नहीं रधना चाहिए लिकनि यहान के कव्निस्ट पार्टी आजादी से दूर। उनको कोई मतलब नहीं है वो आईसॉलेعت हो गए अपने आपको एक कम charming में बंद कर लिए कोई मतलब नहीं है इस पार्टी को लराई से उस समय भारत एक कि पहले बात मैंने नोट की आप से कहने के लिए कि वह सरकार के बारे में है आपसे बोलने के लिए वह यह है कि आज से तीन दिन हुए गफूर सहाब मिलने आए थे बहुत बहुत प्रेम से मिले उसके दो तीन दिन बाद चंदर सेखर बाबु मिलने आए बहुत प्रेम से मिले लेकिन परधान मंतरी से लेकर दिक्षित के नीचे सब लोग मुझसे डेमोक्रेसी का सबक सिखाते हैं इन में से किसी को कोई अधिकार नहीं है कि जैपरकास नायन को सब्सदूर आ रहे हैं मद्यवर के लोग आ रहे हैं कहीं पैदल आ रहे हैं कुछ बस से आ रहे हैं कहीं रेलो से आ रहे हैं कहीं ट्रकों से आ रहे हैं दीजल अपना खरीद के आ रहे हैं लेकर के आ रहे हैं जहां तहां उनको रोका जा रहा है लरकों को पीटा जा रहा है ये फ्तार किया जा रहा है, अनायस, कोई, कोई जो है, कारण नहीं, और यहां हमसे आकर सब मीठी-मीठी बाते करते हैं, देखो, यह बोलते हैं कि परधान मंतरी से लेकर, गफुर साब यहां पर परधान मंतरी से लेकर, यहां पर यह बोलते हैं, कि देखिए, परधान मंतरी से ले करके दिख्षी जी से नीचे जितने भी लोग है न उस सरकार में सब लोग हम से आते हैं मिलने के लिए चुकि हम तो उसका भी रोध में खा रहे हैं तो सब लोग हम से आते हैं मिलते हैं उस पार्टी के मिलते हैं सब लोग आते हैं डेमोक्रेसी का पार्ट हमको सिखाते इनको अधिकार है कि यह परकाशनारी इनको डेमोक्रेसी का पार्ट सिखा है, इनका हिम्मत देखिए, फिर भी आते हैं, सब लोग डेमोक्रेसी का पार्ट सिखाते हैं, इनको हिम्मत देखिए, ये लोग हर तरफ से, जो भी लोग आ रहे हैं, सांती में परदसन के लिए उन देखें आगे यहां पर देखें इन्होंने जिद की कि इस रास्ते से जुलूस नहीं निकलेगा इसमें यह खत्रा है वह खत्रा है मुझे कोई खत्रा नहीं दिखा नहीं दिया खत्रा दिखाई नहीं दिया यह सरकार जो थी उसमें वह बोलती है इंद्रा जी का सरकार था वह बोलता है कि इस रास्ते से जुलूस नहीं निकलेगी इस रास्ते में खत्रा है यह खत्रा है वो खत्रा है हमें तो कोई खत्रा दिखाई नहीं देता ठीक है लेकिन जब उन्होंने कहा कि साइद जेल तोरने की कोसिस हो और साइद उन्हें गोली चलाने पर है तो मैंने कहा इस गई ऐसा हुआ है तब जाए रहें है लेकिन ऐसा नहीं है अब दो यहां पर यहां कि हमारी चातर संगर समीती के वहां जेल में हैं उनको जुलूस दिखाने के लिए आए मतलग जो भी जेल में भी थे उन सब को भी ले आए कि जुलूस देखिए ठीक है मैं नहीं जानता हूं कि अंग्रेज सरकार के जवाने में भी इस परकार का वैभार हुआ तो लोगों को तो रेलू से उतार दिया गया बसों से उतार दिया गया टिकट था उनके पास बेट टिकट लोग को तो अलग उतार दिया गया मुझolph पर पूर के रिपोर्ट आपने अखवारों में पढ़ियोगी सारे डिवीजन में क्या क्या नहीं हुआ था सर्म नहीं आती इन लोगों को डेमोक्रेसी की बात करते हैं लोगतंत्र की डेमोक्रेसी में जनता का अधिकार नहीं है कि वो जहां चाहे सांती में सभा करें अपनी जहां भी चाहे सांती मुए मैं परदर्सन करे हुए राजपल के यहां जाना हुआ तो लाखों की दादात में जाए यह उनको हग नहीं है असम्बली के सामने जाए उनको पूरा दिखा रहा है हिंसा करे तो यह दूसरी बात ठीक है तो यहां पर यहां तक यह हुआ अब आगे चली आगे बढ़ते हैं यहां तक तो देखो यह बात करते हैं कि बहुत सारे लोग परधान मंतरी से लेके उसके नीचे जितने भी सारे लोग है न गफुर साब परधान मंतरी से गफुर साब उन सब को रोका जा रहा है, रेलो से उतारा जा रहा है, जो टिकट से हैं, बे टिकट हैं, उन सब को उतारा जा रहा है, मुझे नहीं लगता कि अंग्रेजों के सरकार में भी कोई इतना हद तक गिरा होगा, इतना हद तक कोई किया होगा, उतना ये लोग कर रहे हैं, ये डेम इम्मोक्रैसी यह ऐसा करके बूलते हैं हमसे मिलने आये पुलिस के एक उचा अधिकारी ने कहा ठीक है हमसे उन्होंने कहा नाम लेना ठीक नहीं हो वो बोल रहे थे कि दिक्षित जी उनको बोल रहे थे कि जैपरकास नारायन जी यानि हम नहीं होते तो यह बिहार जल रहा होता यह पूरा बिहार जल गया होता यह कहते हैं जब जैपरकास के नारायन के बारे में आप ऐसा सूचते हैं तो जैपरकास नारायन के लिए सारा क्य यह परदर्शन और यह सवा होने वाली है क्यों लोगों को रोकते हैं आप जनता से घबराते हैं आप जनता क्या परतिनीदी हैं किसकी तरफ से सासन करने बैठे हैं आप आपकी हमत है कि लोगों को पटना आने से रोके आपकी राजधानी है उनकी अपनी राजधानी है आपक करता लेकिन यह नीचता का वेभार है मित्रों यह नीचता का वेभार है अगर कोई डेमोक्रेसी का दुस्मन है तो वे लोगों का दुस्मन है वे लोग दुस्मन है अगर कोई डेमोक्रेसी का दुस्मन है तो वे लोग दुस्मन है जो जनता के सांती में काड़करमों में अच्छात रहेगा इनमें कोई संदें नहीं है हम को मित्रों एक बात तो और जाने थी आप देखिए दौति ये अपने प्रस्नल यहां कहने थी कि मैं जानता हूं कि डॉक्टर रह्मान यहां बैठे होंगे तो वे कुछ चिंता में परे होंगे कि इस जोड़ से बोलने का ठीक है, इनको थोरा सा हीर्दय का भी प्रॉब्लम था, इसलिए यहां पर यह बोलते हैं कि डॉक्टर रह्मान इनका जो फैमली डॉक्टर थे, वो बैठे हुए थे वही भासन में, वही भासन में खरेते सुन रहेते, ठीक है, यह बोलते हैं कि वह भी बैठे होंगे, और वह चिंता में परे होंगे कि जोड़ से, अभी जो जोड़ जोड़ से मैं जो बोल रहा हूं, भासन दे रहा हूं, इसका असर मेरे हिर्दय बुरा होगा, मैं भी समझता हूँ, अब जरात्म धिरे से बोलूँगा, अब अपने को बांध कर बोलूँगा, ऐसा जैपरकास नारा रहेंगे, ठीक है, यह बहुत जरूरी चैप्टर है, इंपॉर्डेंट चैप्टर है, और यह भासन को अच्छे से सुनो ना, एक गंटा का समय मानेंगे, एक गंटा में हम पूरा का पूरा नहीं क्लियर कर दी, अच्छे से तब बोलना, है ना, यह पूरा भासन का अज अगरा पी लीजिए, थोड़ा बहुत सेर्व अगरा करना है, वो भी कर लीजिए, ठीक है, एक मिनट में, फिर आगे बढ़ेंगे, अभी हम लोग, है, हुआ, है, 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 चलो, एक स्टार्ट किया जाए, आगे, भई यह एक मिनट का आप बोले थे, चलो, स्टार्ट करते है, क्या सह इसमय वर्वाग करोगे, मज़ा आ रहा है सबको एक बार जल्दी से कमेंट में लिखिए मज़ा आ रहा है इस बासन को सुनके मज़ा आ रहा है सबको अच्छा लग रहा है कि जल्दे जले से लोग कमेंट करें तो लोग आगे बढ़ेंगे मजा रहा है और आगे भासन सुनना है सबको बहुत अच्छा लग राए सर यख सर यस सर कि देखने वालोने क्या क्या नहीं देखा होगा अब मेरा दावाय क्या देखे सर जैसा नहीं देखा होगा सर क्लास कितने बज़े होती है साम साथ बज़े होती है ओके चलो आगे वड़ते हैं नेट खतम हो गया तो आज पास अपने भाईया मम्मी सिस्टर जिससे भी लेना है लेलो लेकिन साथ अभी क्लास देखो पूरा का पूरा भी कंप्लीट करके ही जाना है सबको पूरा का पूरा भी कंप्लीट करिए अब देखे आगे स्टार्ट होता है यहां पर रामधारी सिंद्र जैपरकास नराइन जी जो भासन दे रहे थे अब आगे बोलते हैं अभी हाल में मैं बैलोर में था तो हमारे परम मित्र और उसने ही उमा संकर्जी दिक्षित पटना पटना आये थे उन्होंने मेरे समद्ध में कुछ अच्छी बाते कई सासा कई पुरस्ण उन्होंने उठाए मेरा उनका बहुत पुराना संबंद 32-33 के आंदोलन जो चला था उसमें वह अंडरग्राउंड बंबई के बंबई में ही रहते थे अंडरग्राउंड नेता थे और सदानन जी जो फ्री प्रेस के मालिक थे उनकी अस्थापना की थी उन्होंने उनको ब्रेन ओफ बंबई कहा था यानि एक सबाद आपके बोर्ड परक्षा में अक्सर पूछी जाती है वो क्या है यहां पर इंपोर्टेंट पॉइंट है देख लिजे यह जो है यह उमा संकर्जी दिख्षित ठीक है उमा संकर्जी दिख्षित को क्या कहा जाता है इनको कहा जाता है अस्थापना कीती उनको ब्रेन ओफ बंबई कहा था ठीक है कौन कहते ब्रेन ओफ बंबई कहते कौन कहते उमा संकर्जी दिख्षित को ब्रेन ओफ बंबई कहते कौन कह कहते सदनंजी कहे तें ठेक है जो की जो कि क्या थे जो की फ्री प्रेस के माल्क थे ठीक है यह कुछ पॉइंट है आप याद रुकिए थासन के दौरन यह कुछ पॉइंट है इस अबजेक्टिव को सनाती है आपके परिक्शा में उमा संकर देख्षित को brain of Bombay कहा जाता है और ये कौन कहे थे कौन नवाजे थे इनको ये brain of Bombay के नाम से तो सदानन जी जो कि free press के मालिक थे ठीक है free press के मालिक थे चलो आएए बोलते हैं कि मुझे भी कोई बरी पदवी दी थी मतलब ऐसे ही कोई बरे उपादी दिये थे पर मैं अपनी प्रसंसा नहीं करूंगा उस समय दिक्षित जी हमारे परिचे और दिक्षित जी से हमारा परिचे हमारी घनिस्ता मितरता हुई थी और हमें और underground जबाने की मितरता जो मितरता होती है जो मितरता होती है वो ठोस होती है चाहे हम कहीं रहे वो कहीं रहे ठोस रहती है उसके बाद हम एक दूसरे के मित्र आज तक बने हुए हैं कुछ ऐसे मित्र हैं अब देखें यहां से में इंपोर्टेंट है इससे भी सवाल बनती है सब्जेक्टिव टाइप कोशन भी इससे बनती है अब फिर से भासन का लोग तुठाईगा अब फिर मजा आएगा आप सबको ठीक है अब फिर मजा आएगा सबको देखें कुछ ऐसे मित्र हैं को हमारे कुछ ऐसे मित्र हैं जिनका भाव अच्छे हैं हमारे पुराने मित्र हैं जो सोसलिस्ट पार्टी में थे जो नहीं चाहते थे सोसलिस्ट पार्टी में थे या जो नही इंद्रा जी का मेल मिलाप हो जाए तो मित्रों मेरे किसी बैक्ती से जगरा नहीं है जो कार्ज गलत होंगे जो नीतियां गलत होगी जो सिधान्त प्रिंस्पल गलत होगे जो कोई भी करे मैं बिरोध करूंगा आपनी अगल के मुताविक हम लोग के हम लोग इनकी तरह नौजवान ते उस जमाने मेरी जुरत हुआ करते थी लेकिन यह जुरत होती थी कि हम लोग हम लोगों कि BAPU के सामने हम का देते थे कि हम नहीं मानते ये बहुत can प्रिंसिपल्स नहीं है उनके गलत नीतियों से जग रहा है जो नीती गलत होगी जो गलत होगा जो principle गलत होगा मैं विरोध करूँगा चाहे वो कोई भी हो ठीक है चाहे वो कोई भी हो मैं विरोध करूँगा और आगे यह क्या कहतने है और आगे यह क्या कहतने है देखिए ठीक है और आगे क्या कहतने है सुनिए हम लोग जब जवान थे नौजवान थे तो हम को कि अंदर इतनी जूरत हुआ करता था कि मैं बापू के सामने हम कहते थ्यानि महातमा गांधी जी को भी हम कहते ex की बापूक हम नहीं मानते अपकी बात बापू और बापão में अधनी हमपन हो लोग गांधी जी को भी बोल देते हैं हम लोग जब जबान थे ना गांदी जी को भी बोल देते थे कि बापु हम आपकी बात नहीं मानते ये बात तो बापु में इतनी महांता थी कि वह बुरा नहीं मानते थे फिर भी बूलाकर हमें प्रेम से समझाना चाहते थे समझाते थे तो उनकी आलोचना की है मैंने उस जवाने में मैं घोर माक्सवादी था बाद में लोकतांतरिक समाजबादी वन गया किन्तो बापू के मिर्तो के बाद कई वर्सों के बाद 1954 में मैं सर्बोदे में आया आया गया बिहार में ठीक है आया गया बिहार में ये फिर आया बाद में 1954 में मैं सर्बोदे में आया गया बिहार में जवाहर लाल जी थे एक बड़े भाई थे ठीक है जवाहर लाल जी थे ये इनके अंदर इतनी जुरत थी कि महत्मा कांदी जी को बोल देते हैं कि बापू हम आपकी बात नहीं मानते ये बात और बापू में इतनी महत्ता थी महानता थे कि वो बुरा नहीं मानते थे वो समझाना चाहते थे ठीक है तो ऐसा बापू में महत्ता थी उसके बाद कियते हैं जवाहलाल जी थे एक बरे भाई थे मैं उनको भाई कहता था, उनका बड़ा सने था हमारे उपर, पता नहीं क्यूं मुझे वो बहुत मानते थे बहुत, मैं उनका बड़ा आदर और प्रेम करता था, लेकिन उनकी कटू अलोजना करता था, उन्हें में भी बरप्पन था, अक्सर तो उन्होंने हमारी आलोजनाओं का बुरा नहीं माना लेकिन पटना फाइरिंग पर जो मैंने बयान दिया था मैं मानता हूँ कि बहुत सक्त भासा का मैंने परियोग किया था उस समय पर बहुत नाराज हुए ठीक है तो यह फिर जवाहलाल नहरू जी के बारे में बात करते हैं कि जब अहलाल नहरूजी बहुत बहुत मानते थे भुमानते थे अहले के बुरा नहीं मानते थे लेकिन एक बार परियोग की तो मानते थे बहुत कटू सब्सक्ता इसलिए बहुत ज्यादा नाराज हो गए थे ठीक है लाल बहादुर जी ने कस्मीर के मामलों में कुछ किया उन्होंने मैंने उनकी भी आलोसना किया था मतलब यह जब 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 जबान थे लाल बहादुर सास्तरी जी का भी आलोसना इन्होंने किया था उनको तार भी दिया था मतलब उनको संदेश भी बेजा था कि बहुत गलत काम आपने किया है इसे कस्मीर के सवाल को हल करने में आपको दिक्कत होगी थोरे ही दिनों में 18 महीने में वो चल बसे देश का दुरभाग है ये कहते हैं कि लाल बहादुर जी को भी मतलब ये बोले थे कि आपने जो नीतिया जो बनाई है इसे आपको दिक्कत होगी जो कस्मीर के सवाल हल करने में आपको दिक्कत होगी थोरे ही दिन में 18 महीने में वो चल बसे देश का दुरभाग है इंद्रा जी से जो मेरा मतवेद है ये बोलते हैं अब देखिए इंद्रा जी और मतलब जवाहर लाल जी का कंपेर ये करते हैं ठीक है कि जबाहर लाल नेरे उसे जी से जो मेरा मतवेद था ना उससे कहीं ज़्यादा मतवेद और सिरियस मतवेद है मेरा किस के साथ इंद्रा जी के साथ ठीक है जबाहर लाल जी से पर रास्ट नीतियों में के समंद में सौरास्ट के समंद में अधिक उनसे हमारा मतवेद नहीं थ ठीक है यह बोलता है कि जबाहर लाल जी जिसे था न वो मेरा पर रास्ट नीतियों के संबंद में जो निरने था उनका जो प्रिंस्पल था उसके संबंद में मुझे मतवेद था सो राष्ट के संबन्द में उनसे कोई मतवेद नहीं था वो राष्ट के अंदर बहुत अच्छा काम कर रहे थे ठीक है दूसरे राष्ट के संबन्द में उनसे हमारा मतवेद था तिबबत के मामले में मतवेद था चीन के मामले में मतवेद था उनके हिड़ते को ऐसी चोट लगी कि दो बर्स में चले गए, समहल नहीं सके, ऐसा घाव लगा जब चीन ने आकरमन कर दिया, वह कभी उमीद नहीं करते थे, आसा नहीं करते थे, कि चीन ऐसा करेगा, थोरी इनकी भी गलती थी, तो पररास्ट नीतियों के समध्न में मतवेत उनसे, अंतर देशी प्रस्नों में नहीं था उनका मतवेत, उतना मतवेत, ठीक है, यह कहते हैं कि जो बेसिकली था पररास्ट, दूसरे रास्टों के समन में जो नीति था, उससे मेरा मतवेत था, सो रास्ट के अंदर जबाहलाल नहरू जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो मतलब बोला जाए, तो जो इंदरा जी हैं, इंदरा जी से मेरा मतवेत बहुत जादा है और बहुत जादा सिरियस है, जबाहलाल नहरू जी से मेरा मतवेत बहुत गम था, ठीक है, सिर्फ पररास्ट के नीतियों में ही था, अब एक बात ले लीजिए, जिसके चलते करप्षन जो होता है उसका जिमेदार कौन है इलेक्षन का खर्चा सबसे ज़्यादा इससे करप्षन बढ़ा है चुनाब का खर्चा करोरो रुपय वे चुनाब पर खर्च करेंगे एक तरफ गरीवी हटाओं का नारा लगाएंगे समाजबात का नारा लगाएंगे और यहां की पदती को अमुल परिवर्तन होना चाहिए चुनाब का खर्च कम करना चाहिए अगर चाहते हैं कि अगर चाहते हैं कि गरीव के उमिदवार खरा हो सके मजदूर उमिदवार खरा हो सके किसान उमिदवार खरा हो सके गरीव पार्टी के गरीव जो गरीव की पार्टी है व इस अंदोलन के द्वारा मैं दल विहीन लोकतंत्र के अस्थापना करना चाहता हूँ, दल विहीन लोकतंत्र सर्वोधे विचार का मुख्य राजनितिक सिधान्त है, और उस विचार का प्रचार पिछले वर्सों में मैं करता रहा हूँ, और ग्राम सभाओं के आधार पर दल परती निदी अस्थापित हो सके इसका प्रयत्न भी करता रहा हूँ कि दल भी ही परती निदी जिसको कोई दल से कोई और मतलब नहीं है वो अपने लिए काम करें देश के लिए काम करें देश के जनता के लिए काम करें इसको कोई दल से मतलब नहीं है ठीक है और इसके लिए मैं काम करता रहूँ परतु बर्तमान आंदोलन के संदर में मैंने दल वहीन लोकतंतर का जिक्र कता ही नहीं किया है ठीक है और आज की अख़बार में यह चपता है अख़बार में मैं पढ़ाओं कि ऐसा कुछ लिखा हुआ था फिर भी मेरे पूराने विचार को लेकर जनता में बिस्यसकर के बुद्धी जीवियों में काफी भरम फैल गया है केबल अपने कम्निस्ट भाईयों में भ्रामक परचार की सफाई के लिए इतना ही कहूंगा कि दल वहीन लोकतंतर जो माक्सवादी और लेलीन वाद के मूल उद्दिस में से है या वह उद्दिस दूर का है माक्सवाद के अनुसार समाज जैसे जैसे सामयवाद की और बढ़ता है बढ़ता जाएगा वैसे वैसे राज स्टेटलेस का छे होता जाएगा राज और स्टेटलेस सोसाइटी कायम हो जाएगी और समाज अवस ही लोकतंतरिक होगा बलकि उसी समा बनता जाता है तो वह सायद ही दल्यूक्त होगा आशर्ज है कि कमनिस्ट बंधूओं को अपने इस मोल सिधान्त का बिस्मरन हो गया है ठीक है वह भूल गये हैं जहां तक बरतमान अंदोलन का प्रस्ण है यह कमनिस्ट वाले को सगेड़ते हैं और साथी साथ यह बताते हैं कि जहां तक बरतमान अंदोलन का प्रस्ण है मेरी यह अन्य किसी की ना चात्रों की ना विपक्षी राजनीतिक दलों की ना सरवोदे सेवकों की यह कलपना है कि इस में से यह दल विहीं लोकतंत्र पैदा हो से संभावना तो यही है कि बरतमान कानून तथा नियम आदी के अंतरगत ही पुनर निर्वाचन हो इसलिए प्रस्ण उठता है जैसे कि पिछले सब्ता में कई बार उठा है उठा भी है कि इस हालात में विधान सभा का विगटन से क्या लाब होगा मुझे खेद है कि इतना उसका उत्तर पिछले दिनों मैंने बार वार दिया है वो लोग पूछते हैं कि विधान सभा का विगटन से क्या लाब होगा विधान सभा का विगटन जो आप चाहते हैं इससे क्या लाब होगा लोग हमसे पूछते हैं ठीक है लोग हमसे पूछते हैं कि विधान सभा के व दोसिस थोरे ही लोगों ने की है इसलिए बार बार मुझसे यह सवाल होता है कि जैप्रकास नारायन बर्तमान चुनाप पदती और विधान सभा चुनाप को कौन सा विकल्प पेस कर रहे हैं तो मेरा अपना विकल्प चुकी नए ढंका है तो घिसे पीटे राजनितिक चिंतन से भिन है इसलिए लोगों को समझ में नहीं आता अगर मैं यह कह दें कि मेरे विकल्प यह है कि मैं इस अंदोलन या और संगर्स में से एक नई पार्टी का निर्मान करूंगा तो सब लोग मेरी बात आसानी से समझ लेंगे और इसके बाद मेरी आलोसना शुरू हो जाएग कि यह आदमी केबल अपनी सत्ता और सात्रों और जनता के अंदोलन का दुरूप योग कर रहा है अगर मैं बोल दूना कि एक नई पार्टी का गठन होगा तो सब लोग यह बात अच्छे से समझ जाएंगे और सब लोग उस समय क्या रहेगा बाद में फिर जाके मतलब एक तरीके से क्या आलोजना भी सुरू कर देंगे कि यह आदमी सिर्फ शात्रों और अंदोलोन का दुरूप योग कर रहा है और मैं अभी बोल रहा हूं कि दल विहीं लोग तंदर का स्थापना करना लेकिन जब मैं कोई नई बात करता हूं तो इसको समझने की कोशिस कम होती ह या नहीं होती है तो क्या है मेरा कहना संचेप में यह है कि आज अब देखिए क्या कहना चाते हैं अब यह संचेप में बताते हैं यह संचेप में बताते हैं क्या है इनका कहना ठीक है आज की परिस्थिती में आम जनता को आम मद्दाता को अब बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगी देखिए ये बताते हैं आज भी वैसा ही जल रहा है अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा बस आप थोरा सा सबर बनाए रखिए और समझे इसको थोरा स होती है ना उमिद्वारों के चैन में मद्दाताओं का हाथ होता है ना ही चुनाव के बाद उनका परतिनीदी पर उनका कोई अंकुस ही रहता है आज क्या है बस चुनाव देना जनता का मात्र इतना अधिकार है कि वो चुनाव दे भोट दे बस इतना ही अधिकार है यह बोट अधिकारी नहीं रहता है मैं इन दोनों कम्यों को दूर करने के प्रयत्मत कर रहा हूँ अंकुस रहे जनता अपना सवाल कर सके जनता का प्रतिनिधी को करना हुगा ऐसा मैं यह चाहता हूँ अपना देश पिष्रा हुआ है इसके बावजूद इसके कि हमारे लोकतंत्र के अस्थापना की है बिक्सित देशों में लोकतंत्रिक समाज में जो परती परभावी सक्तियां यानि परस पर एक दूसरे को परभावीत करने वाली सक्तियां होती है जर्मत का जो परवल परभाव परती निदी पर निरंतर पढ़ता है जो सुतंत्र और सासी प्रेस पत्र पत्रिकाओं के रोल होते हैं सिख्षि समुदाई का जो बैचारिक और नैतिक असर होता है इस सारे इंस्वास्ट्रिक्टर का यानि जनता का सासन के बीच इंसर रसना का यहां नितांता वाव है बहुत सारे देश में जहाँ पे लोगतंदर चलता है वहाँ पे क्या होता है कि जो पढ़े लिखे लोग रहते हैं जो प्रेस होते हैं वो सब एक तरीके से सवाल करते हैं परते निदी से लेकिन यहाँ पे यह infrastructure अभी कमी है है इस सीज में हमारा लोगतंदर केवल नाम मात्र का रह गया है इस पूरी अंतरी संरशना का infrastructure का निर्मान तो एक दिन में नहीं हो सकता परन्तु इसके अभाब में आम जन्ता या मत्दान के सिवा कोई और पार्ट अदा नहीं कर सकता इसमें क्या हो रहा है अभी सिर्फ इतना अधिकार है जन्ता को कि सिर्फ वो जाके बोड़ दे उसके बाद उसको कोई अधिकार नहीं है वो नहीं मतलब उसका जो परतिनीदी जो चुनाव करके भेजता है जिसको बोड़ देता है जिसको जिताता है वही बाद में आकर उस और सशंद्र हो जाते हैं एकदम, बिल्कुल मुक्त हो जाते हैं और जनता का किसी परकार से अंकुष उन पर नहीं रहता है। कोई विबात एक तरीके स्निमानता है जंता का कोई उसपर लोड रहता ही नहीं है शिवा इस भे का कि अगले चुनाब में जंता यदी चाहे तो उनको भोट नहीं दे बस इतना ही उन लोग को डर रहता है कि हाँ जंता चाहे कि तो अगले बार उनको हरा भी सकती है भोट नहीं दे सकते है परन्तु यह भेभी रुप्या जाती बल परियोग मिथ्या चरन आदी के कारण निस्प्रभ हो जाते हैं मतलब यह भेभी खतम हो जाता है एक तरीके इस निस्प्रभ हो जाते हैं किस बल पर रुप्या जाती बल परियोग ने मिथया चरण इस सब के कारण रुप्या देके जाती बाद करके ये सब करके ये भी डर खतम हो जाता है अब चुक्वक परदेश में चातर युबक और सर्व साधारन जो जनता जागरित हो गई है वो आगे बढ़ रही है और कुछ नया चाहती है अब जो जनता लोग है न अब छादर लोग है वो अब कुछ नया चाहती है अब जनता जाग रही है ठीक है बर्तमान परिस्तिती में परिवर्तन चाहती है अब जनता क्या बर्तमान परिस्तिती में परिवर्तन चाह रही है ज इस परिस्थिति का लाब उठा कर मैं कहना चाऊंगा कि आज जो औसंगठित जनता है इस परिस्थिति आज जनता लोग चाती है कि इसमें परिवर्तन हो आज जनता जागरित हो गई है चातर जागरित हो गए हैं जाग गए हैं सब लोग तो आज इस औसंगठित जनता को मैं क चाहूंगा इसका लाव उठाकर मैं कहना चाहूंगा कि ऐसी सक्ति आ जाए कि वह सही आदमी का चुनाव कर सके कि यह और संगठी जो अलग जो जनता है न सब ऐसा चाहे कि सब एक साथ हो जाए एक जूट हो जाए और ऐसे लोगों को चुनाव मतलब जिताए अपने में अपना कुछ सुझाब देते हैं एक तो यह है कि जब बिधान सबा अगला चुनाव हो तो हमारी चातर संगर्स या जन संगर्स समितियां मिलकर के आम राई से अपना उमिद्वार खराज करें यह बूलता है कि बिधान सबागा अब इगटन नहीं होगा तो अगले बार इगटन नहीं होती तो हम कोई ऐसा रास्ता बनाएंगे जिससे आप प्रकार के चुनाब में जनता का एक बहुत बड़ा पार्ट होगा यानि जनता और चात्रों के संघर समीतियां उमिद्वार के चैन में अपना महत्पून रोल लगा करेगी दूसरी बात कि जो भी उमिद्वार आमुक चुनाब छितर में जीतेगा उसके भावी कार्जकरम प उस पे निगरानी रखने का कार्ज कौन करेगा ये संघर समीतियां करेगी ये समीति हैं लोगों का समीति हैं वो समीति में जितने भी लोग है वो मेंबर जो है उनका काम रहेगा कि जो भी परतिनिदी जिस छेतर से जीता है उस पर नजर बनाए रखना ठीक है अगर उस छे परकार से जनता का अंकुस इन लोगों के उपर होगा और आज के तरह जो है उत्षिकल जो होता है मतलब बिना मतलब कोई मतलब भी नहीं रहता है आज की तरह निरगुस और सचंदर वे नहीं रह पाएंगे ठीक है इस सिले में मैं एक बात असपस्ट करने के आप सकता है कि ज परकार के समीतियों के लिए बराबर एक महतपुर्ण कार्ज रहेगा गाओं में एक छोटे अफसरों या कर्मचारियों की चाहे वे पुलिस के हो या अन किसी परकार के जो घुस्खोरी चलती है जो उसके खिलाब संगर्स रहेगा ठीक है यहाँ पर यह बोलते हैं कि गाओ गाओं में बहुत परकार के क्या होता है एक तरीके से गाओं में बहुत परकार के संगर्स रहता है बहुत परकार के अलग अलग तरीके से ब्रस्टा चार है जो भी छोटे अफसरों कमचारी चाहे वो पुलिस में हो या किसी भी परकार के जो घुस्कोरी चलती है उसके खि है ठीक है एक सकंड है किए यह बोलते हैं कि साथ साथ जितने बरे-बरे किसान जो बेंयं़ी और फरजी बंदवस्तियां की है उनके विरोधिये Soft wieder करेगी उन सबका भी विरोधिये समीथां करेगी फरजी तरीके से किसानों का जमीन जो लूट-लूट के अपने रखे हुए हैं ये बरे-बरे किसान बन चुके हैं इन लोग का विरोध ये समीतिया करेगी और उनको दुरुस्त करने के लिए संगर्ज करेगी गाउं में तरह-तरह के अन्याय होते हैं मेरी कलपना है कि समीतिया उन अन्यायों को भी रोकेगी इस परकार से जनता कि अच्छातरों की ये निर्दलिय संगर्ज समीतियां अस्थाई रूप से कायम रहेगी और केवल लोकतंत्र के लिए ही नहीं बलकि समीतियां आर्थिक न्यातिक करांति के लिए अत्वा संपुन करांति के लिए एक पुर्ण कार्ज करेगी, तो यहां पर क्या बताया गया, यहां पर बताया गया, कि जो भी परतिनिदी हम ऐसा चाहते हैं, कि जितने भी परतिनिदी होना, वो अगला जो होगा, विधान सवा चुनाब होगा, उसमें जो भी परतिनिदी खरे किये जाए, वो संगर समीतिया, काम रहेगा कि उस पर नजर बनाए रखे कि वो जनता का बात मानते हैं अगर कोई गलत कदम उठाते हैं तो संगर समीतियां काम होगा कि उसको उस परतिनिदी को बरखास्त करने का इस्थिपा दिलवाने के लिए बाध करेगी यह संगर समीतियां ठीक है हर अमेशा इस परकार से जनता का अंकुस्त के ऊपर रहेगा जनता का बात वो मानेगा आज की तरब वह सवचंद नहीं हो मेंगा उसका मतलब बिना मतलब कोई काम करेगा अपना स्वार्थ के लिए यह नहीं हो पाएगा उसके साथ में यह संगर्स करेगी जो भी छोटे अपसर चाहें वो पूलीस में हो कोई भी अपसर आगर वी न क्या वरस्टा चार कर रहे हैं तो उसके खिलाब संघर्स करेगी साती साथ जो किसान है बरे बरे किसान जो बहुत सारे छोटे-छोटे किसान से जवरदस्ती ज़ो जमीन हरप लेते हैं उन लोग के खिलाब भी ये कदम उठाएगी और इससे क्या होगा कि एक बहुती अच्छा समाज का निर्मान होगा और जनता का यहाँ पे काम हो सही जनता का सही से नियाई मिल सकेगा, काम हो सकेगा और यही जो है संगर समीतिया का काम रहेगा और इससे क्या होगा कि सिर्फ जो है लोकतांत्रिक के लिए नहीं बलकि समाजिक, आर्थिक, नैतिक रूप से करांती के लिए अत्वा संपुन करांती के लिए एक बहुती महत्पुन कार्ज यह संहुआ करते हैं कि जैसे वह सारा चीजह कहानी बताते हैं कि वह घए सर रहुए उसके बाद वहाँ से आये तो कॉंग्रेस में क्यों सामिल हुए, माक्सवाद ये जो है ना अलग अलग पार्टी में क्यों नहीं सामिल हुए, सिर्फ वो कॉंग्रेस में क्यों सामिल हुए, ये भी बात करते हैं, उसके बाद बहुत सारा चीज बताते हैं, रामधाई सिंदि का कोई बात नहीं मान रहे हैं तो इसके खिलाब हम जाते हैं कुछ एक अच्छा कदम उठाएं तो उस कदम के लिए अपना एक सुझाब भी परदर्सित करते हैं संगर समीतियां के बारे में बताते हैं कि जो भी परतिनिदी जीजतेगा तुरत ये संगर समीतियां उसके बोले कि बाई तुरत अपना पत्षोरो इस्तिपात हो जल्दी से इससे क्या होगा कि जनता का जो है अंकुस रहेगा हरामेसा परतिनिदी पर परतिनिदी पर अपना पकर बना रहेगा प्रतिनिदी जनता के बारे में हर हमेशा सोचेगा ठीक है उसको भैबना रहेगा यह अपना सारा ची सुझाब देते हैं और यही अभी चाहिए लोगों को दिये बताते हैं पूरा यह भासन के दौरन यही सारा बातचीत होता है I hope so कि आपका यह पूरा चाप्टर अच्छे स जुड़ जाएगा इसलिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ चैप्टर वन बातचीत पार्ट को हम पूरा हिंदी अर्थ अच्छे से बता दिये हैं आपको जाना है डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे दिये हैं ऐसे ही चैप्टर टू जो आपका उसने कहा पूरा हिंदी अर्थ पढ़ा दिये हैं उसने कहा था कि हिंदी अर्थ देखने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक है देखिए उसमें पूरे अच्छे से एकदम मस्त मक्षन तरीके से बता दिये हैं आप बस एक बार देखोगे आपको सारा चीज समझ में आ पूरा कैसा लगा कितना मजा या करके हैं ना हम जरूर आप लोग का कमेंट पढ़ेंगे और साथी साथ सबी अपने और वी जो भी दोस्त बगर आउं सबको वी इस चैनल से जोड़िए हैं ताकि ज्यादा ज्यादा लोग रहे और अच्छे से और क्लास हम ले सके सारा क्ला इसे होगा नोटिफिकेशन चला गया एक वीडियो का क्या अच्छा एजो किसना आवा पर हिंदे का क्लास लाइव और आपका मन हुआ चलो ठीक है ऐसी बैठे हुए हैं चलो जाके देख लाए आप आगए लाइव में और यहां पर आये तो पूरा एक चैप्टर खतम कर ल पर आइब था दे त Bangladeer फॉल्ड थैंक्यू फर अनुक्यू सर अप पड़ते हं नहीं पड़ते हैं नहीं कहा पड़ रहे हैं तब बीना कमेट अध्टहир थोड़ी आपका कमेंट्स अम देख वारह है कमेट थो पड़ी है ना चलो सर कल से डेली क्लास आएंगे लाइब में हम डेली आएंगे ओके बिलकुल आईए जितने भी नए बच्चे हैं वो सब को बता दे साम में साथ वज़े डेली आ जाये करिए और पुराने बच्चे आप तो मेरे एक तरीके सब कुछ हो आप लोग तो जानी रहे हो साम में साथ क्लास है आजाना बहुत अच्छा लगा सर आपकी क्लास ओके सर थैंक यू सो मच फूर विटिफुल सेशन थैंक यू सूपर सभी उपर सर बहुत अच्छा ग्लास चलो डास ग्रेट बस आप लोग को समझ में आया बस यही चाहिए था और यसी के लिए बस अभी लगातार मेनद कर रहे थे और ऐसी बस आगे पढ़ते चलिए जो भी चैप्टर आप अगर नहीं कंप्लीट के हैं तो डिस्कृप्शन लिंक है आप जाके करके कंप्लीट करिए आगे कल इसका अगर अगर अपना त्यारी करना है अगर अपना पूरा त्यारी कर सकते हैं कोर्स के बारे में अगर जानकारी चाहिए कि कितना फी है और कॉर्स में क्या क्या चीज है कौन-कौन सा सब्जेक्ट रहेगा सारा का MEDIUUM हिंदी-INGLISS Science Commerce Arts है और अलग-णग टीचर होंगे हिंदी-INGLIS मेडियम के लिए अलग-णग टीचर और वैसे टीचर जिनका experience होगा 7 साल 10 साल 15 साल ऐसे experience वाले टीचर मतलब यह नहीं कि 2 साल से एक साल से अभी पास किया और पढ़ाने लगे, ऐसा वाला टीचर नहीं, वो ऐसा टीचर होंगे, एक्स्प्रियंस टीचर, जो कि बिहारवड में प्रॉपरली कॉपी चिक करने जाते हैं, वो ऐसे टीचर होंगे, जो कि लगातार अपना टॉपर्स देते आये हुए हैं, तो वैसे टीचर आपको पढ़ा रहे होंगे, तो आपर जो किसमा वाइब इंस्टॉल करके देख सकते हैं, या पर डिरेकल इस नहाँ पर कॉल करके बात कर सकते हैं, कोर्स के बारे में, ठीक है? चलो, तो आज के इस क्लास में बस इतना ही रखते हैं, उम्मीद करते हैं कि आप को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को सेर वगरा कर सकते हैं, अपने सारे दोस्तों के साथ, चलिए धन्यवाद